हालो स्टुडाइंग्स, वेलकम चुमाई एवियस क्लास, फॉर क्लास टू, तोड़े आम गोंग टू टीच यू, नो यो बॉडी पार्ट्स, आज हम अपने बॉडी पार्ट्स के बारे में जानेंगे, अज यू आल नो, जैसा कि आप लोग जानते हैं, अवर बॉडी इस मे एक पार्ट है, वो अलग-अलग वर्क करता है, हमारी हेल्प करता है, वर्क्स को करने के लिए हैं ना, and the part of the body that we can see and touch are called external organs, जो हमारी बॉडी के जो पार्ट्स हमें दिखाई देते हैं, और जिने हम छू सकते हैं, वो क्या कहलाते हैं, external organs, for example, eye, nose, ear, hand, leg, है ना, ये, so, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, as I told you, our body parts help us to do different kinds of work, तो हमारी बॉडी का हर एक पार्ट क्या है, help करता है, work करने में, different kinds of work, so, our leg and toes help us to walk, run, dance, है ना, हमारे जो पहरें वो किसमें help करते हैं, हमारी walk करने में, running करने में, है ना, and our arms and hand and finger help us to ride, hold things and push, our mouth help us to eat and drink, हमारा mouth खाना खाने में, और पानी पीने में हमारी help करता है, drink करने में help करता है, teeth help us to chew the food, दात हमारी खाने को चवाने के लिए help करते हैं, our neck help in the movement of head up, down, side to side, और जो हमारा neck है, वो हमारे head को यहाँ से वहाँ, इधर से अधर, move करने में help करता है, movement करने में, so we carry our bag on our shoulders, our bag help us to twist and bend, जब हम आपको पता है, जब हम अपना bag कहां पे hold करते हैं, हम लोग अपना bag, shoulders पे carry करते हैं, और हमें carry करते हैं, तो twist or bend भी होते हैं, तो वो twist or bend किसके help से होते हैं, back की help से होते हैं, so these are our body parts, यह जो हमारी help करते हैं, हमारे daily work करने में, यह न, बहुत सारी चीज़न जानने में, I will come, I will teach you more topics in my next video, thank you. करते हैं, Gretek